नमस्कार, मैं हूं Ashish Chitranshi और आप देख रहे हैं the news launcher. Uttar Pradesh के मैदान से मोदी, शाह और नड्डा, क्या तीनों को आउट कर दिया गया है? तीनों को बाहर कर दिया गया है? अब योगी सीएम रहेंगे या नहीं रहेंगे? Keshav मौर्य का क्या होगा? भूपेंद्र चौधरी प्रदेश अध्यक्ष रहेंगे या हटा दिए जाएंगे? यानी संगठन और सरकार दोनों पर क्या होगा फाइनल फैसला? इस फैसले में शाह की भूमिका नहीं रहेगी। नड्डा कुरियर बॉय के रोल से आउट कर दिए गए हैं और मोदी क्या मूक दर्शक बनकर के अब सब कुछ देखेंगे, क्योंकि अब संघ की एंट्री हो रही, उस संघ की एंट्री हो रही है जिस संघ के बारे में भाजपा के रबर स्टाम्प राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा कहते हैं कि अब हम आत्मनिर्भर हो चुके हैं, यानी भाजपा आत्मनिर्भर हो चुकी है, अब संघ की हमें जरूरत नहीं है। वो संघ पूरे जंग के बीच में एंटर करने के लिए तैयार है, यानी एंट्री मारने के लिए तैयार है। आखिर कैसे मुमकिन है जिस संघ की जरूरत नहीं है वो संघ बिना बुलाए आ जाए और आदेश जारी कर दे। संघ की तरफ से आदेश आ गया है, लखनऊ में पांच नेताओं को रुकना होगा, दो दिन कहीं नहीं जाएंगे वो, और संघ के प्रतिनिधि से बात करेंगे। वहां दत्तात्रेय होसबोले या मोहन भागवत नहीं आएंगे, संघ का प्रतिनिधि आएगा और प्रतिनिधि के साथ बातचीत करनी होगी। Keshav मौर्य ने अपना दौरा रद्द कर दिया है, जो दौरा उनका पहले से फिक्स था। हालांकि Keshav मौर्य के कार्यक्रम आजकल आनन फानन में तब्दील हो जाते हैं, बदल जाते हैं। तो आखिर संघ को इसकी जरूरत क्यों पड़ी और क्या संघ के सामने गुजरात लॉबी ने सरेंडर कर दिया या संघ ने गुजरात लॉबी को जबरन घुटनों पर ला दिया? इन्हीं सवालों की पड़ताल इस वीडियो में करेंगे। दरअसल संघ की एंट्री की खबर आती है, संघ के एक बड़े नेता हैं अरुण कुमार। अरुण कुमार के लखनऊ के दौरे का एक कार्यक्रम तय होता है। संघ के लोग कहीं भी जा रहे हैं, जा सकते हैं, तो अरुण कुमार का भी लखनऊ आना कोई हैरत में डालने वाली खबर नहीं थी कि हैरान हो जाए लोग इससे। संघ के लोग आते हैं, संघ के लोग आते हैं तो उनसे भाजपा के नेता मुलाकात भी करते हैं। संघ के हर जगह पर अपने अपने जो है कार्यालय हैं, केशव कुंज हैं, उसमें बैठकें होती हैं, रणनीति तय की जाती है, संघ के एक्सपेंशन पर काम होता है, वैचारिक मंथन होता है।
तो आखिर अरुण कुमार के लखनऊ दौरे यानी लखनऊ के कार्यक्रम से क्यों बीजेपी में खलबली मच गई? दरअसल अरुण कुमार के लखनऊ दौरे से पहले ही भाजपा के पांच बड़े नेता और वो पांच किरदार जिनकी वजह से उत्तर प्रदेश भाजपा अशांत है, खलबली है भाजपा में, उन पांच बड़े किरदारों को दो दिन के लिए लखनऊ से बाहर जाने से रोक दिया गया है। दो दिन ये पांचों नेता अरुण कुमार से बात करेंगे। पांच नेता कौन है उनके नाम पहले सुनिए, फिर yogi adityanath का क्या कार्यक्रम और Keshav का क्या कार्यक्रम, उस पर आते हैं। ये पांच नेता yogi adityanath मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, keshav prasad maurya उप मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, और इस समय योगी के खिलाफ वो चेहरा जिसके पीछे योगी के विरोधी लामबंद हो चुके हैं, brijeshpathak उप मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, जिन्होंने yogi adityanath के आदेश की खुलेआम मुखालफत की, bhupendrachaudhary प्रदेश अध्यक्ष और धर्मपाल सिंह प्रदेश महामंत्री संगठन। Keshav मौर्य एक साथ दो शिकार कर रहे हैं। हालांकि bhupendrachaudhary की narendramodi से, प्रधानमंत्री से मुलाकात एक घंटे तक चली, लेकिन उसके बाद जो खबरें आई कि bhupendrachaudhary, ये सूत्रों के हवाले से कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में खबर जो आई कि bhupendrachaudhary हार की जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा देना चाहते हैं। दरअसल bhupendrachaudhary की रुचि प्रदेश अध्यक्ष पद में है ही नहीं फिलहाल। अगर उनको, वो खुद भी बलि का बकरा बनने के लिए तैयार हैं, अगर उनके ऊपर हार का ठीकरा फोड़ा जाए तो वो खुद तैयार हैं वो ठीकरा अपने ऊपर फोड़वाने के लिए, लेकिन उसके एवज में कुछ चाहिए उन्हें। उसके एवज में jitinprasad का मंत्रालय पीडब्ल्यूडी सबसे मलाईदार मंत्रालय, उस मंत्रालय पर bhupendrachaudhary की नजर है। बचे हुए तीन साल सुकून के साथ मलाईदार मंत्रालय में काटना चाहते हैं। इसीलिए जब यह खबर सूत्रों के हवाले से आई कि हार की जिम्मेदारी लेते हुए bhupendrachaudhary इस्तीफा देना चाहते हैं, तो जो खबर मेरे पास थी पीडब्ल्यूडी पर bhupendrachaudhary की नजर, उस खबर पर मुहर लगते हुई, मेरे तरफ से तो मुहर लग गई उस खबर पर। अब Keshav मौर्य जो लगातार yogi adityanath को निशाने पर लिए हुए हैं, लगातार, अब कहीं पे कुछ ढका छिपा नहीं है।
लगातार उत्तर प्रदेश के विधायकों से मुलाकात कर रहे हैं। कम से कम अब तक तीन दर्जन विधायक Keshav मौर्य से मुलाकात कर चुके हैं। Keshav मौर्य के आवास पर संजय निषाद यानी साथी सहयोगी भी जो yogi adityanath से नाराज हैं, संजय निषाद योगी से नाराज हैं, योगी के खिलाफ आवाज उठा रहे, ओपी राजभर योगी के खिलाफ आवाज उठा रहे, anupriyapatel योगी के खिलाफ आवाज उठा रही है। हालांकि इनके पीछे शाह का फरमान, वजह लोग शाह के फरमान को मानते हैं कि सब कुछ शाह के इशारे पर हो रहा है, सारा कुछ उत्तर प्रदेश के घमासान के सूत्रधार अमित शाह हैं। लेकिन Keshav मौर्य से संजय निषाद की मुलाकात को, Keshav मौर्य से राजभर की नजदीकियों को सिर्फ अमित शाह के फरमान के मुताबिक मान लेना भी ठीक नहीं होगा। अभी जब खबर आई कि yogi adityanath की कुर्सी अब बच चुकी है, yogi adityanath ही मुख्यमंत्री रहेंगे, लेकिन उसके बाद भी Keshav मौर्य ने कोशिशें नहीं छोड़ी हैं। समाजवादी पार्टी ने Keshav मौर्य की कोशिशों की तरफ इशारा भी कर दिया कि अभी आपको भले पानी ठंडा नजर आ रहा हो, पानी शांत नजर आ रहा हो, लेकिन इस पानी के नीचे आने वाली सुनामी छिपी हुई है और उस सुनामी के बाद yogi adityanath की छुट्टी होगी, yogi adityanath की कुर्सी पर Keshav मौर्य विराजमान होंगे। वैसे भी हमने पहले बताया था कि ये Keshav मौर्य के लिए आखिरी मौका है। संघ की एंट्री क्यों हुई, इस आखिरी मौके से इसको जोड़िए। दरअसल आखिरी मौका इसलिए कह रहे क्योंकि तीन साल का कार्यकाल बचा हुआ है इस सरकार का, करीब करीब, और उत्तर प्रदेश में तय माना जा रहा है, ये समाजवादी पार्टी के भीतर और कांग्रेस के भीतर जो चर्चाएं हैं उन चर्चाओं से जोड़ते हुए मैं बता रहा हूं, ये तय माना जा रहा है कि अगर yogi adityanath 2027 तक मुख्यमंत्री रहे, जैसा कि समाजवादी पार्टी की भी इच्छा है, कांग्रेस की भी इच्छा है, अगर 2027 तक yogi adityanath मुख्यमंत्री रहे तो IT cell, अंधभक्तों की फौज, yogi adityanath की डिजिटल टीम द्वारा तैयार किए गए कमेंट वाले ब्रिगेड या ट्रोलर्स, जो yogi adityanath को अब देश का सबसे बड़ा नेता और मोदी का उत्तराधिकारी बनाकर पेश कर रहे हैं, ये सारे के सारे खारिज हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे। और कम से कम एक दशक से डेढ़ दशक के लिए भाजपा उत्तर प्रदेश की सियासत में गौड़ हो जाएगी। यानी 27 में, अगर 27 तक yogi adityanath मुख्यमंत्री रहते हैं तो 27 में भाजपा की विदाई तय है। अब अगर विदाई तय है तो फिर Keshav मौर्य के लिए तो आखिरी मौका है। 15 साल बाद की सियासत किसने देखी है?
2009 में जब पीएम इन वेटिंग आडवाणी जी थे तो किसी ने कल्पना नहीं की थी कि 2014 में इस देश के फलक पर गुजरात मॉडल लेकर के नरेंद्र मोदी जैसा एक अविनाशी व्यक्ति अवतरित हो जाएगा। 2009 में जब आडवाणी पीएम इन वेटिंग थे तो बहुत सारे महत्वाकांक्षाओं को पाले हुए दिग्गज दिल्ली में विराजमान थे, चाहे वो सुषमा हो, चाहे जेटली हो, चाहे वेंकैया हो, सबकी अपनी अपनी महत्वाकांक्षाएं थी। खासकर जेटली और सुषमा, उस दौर में अरुण जेटली ने नरेंद्र मोदी को गुजरात से लाके गडकरी को निपटाने के लिए गुजरात से लाकर के दिल्ली में पेश कर दिया। बाद में हालांकि जेटली के साथ क्या किया मोदी जी ने, ये बहुत सारे भाजपा के भीतर के लोगों को पता है। तो मोदी पर्दे के काफी पीछे थे, बड़ी कतार जो थी वो आडवाणी जी के बाद उस कतार में बहुत लोग थे, उस कतार में मोदी की गिनती नहीं थी। तो ऐसे ही Keshav मौर्य पंद्रह साल बाद कहाँ होंगे, कतार में होंगे भी या नहीं होंगे, होंगे तो कितने पीछे होंगे, ये कौन जानता है। तो ये आखिरी मौका है, हो सकता है योगी को रिप्लेस किया जाए तो बीजेपी के लिए कोई संभावनाएं जन्म ले लें, और नहीं भी संभावनाएं जन्म लेती हैं तो कम से कम पूर्व मुख्यमंत्री तो हो ही जाएंगे। इसीलिए Keshav मौर्य के पास भी आखिरी मौका है, और इस मौके पर Keshav हथियार डालने को तैयार नहीं है, खासकर जब तक अमित शाह की रखी हुई बंदूक से कंधे झुक नहीं जाते Keshav मौर्य के। यानी कुल मिलाकर के मिशन तो गुजरात लॉबी की है, कंधा Keshav मौर्य का है, और उस कंधे के पर बंदूक रखवा करके पूरा का पूरा अपना अपनी जान झोंक रहे हैं पूरी कि कहीं तीन साल के लिए हमें मुख्यमंत्री बनने का मौका मिल जाए। इस बीच में संघ की एंट्री, जहां बार-बार कहा जा रहा है कि योगी के पीछे संघ खड़ा है, और संघ खड़ा क्यों है, उसका कनेक्शन जब महाराष्ट्र में लोकसभा चुनाव में कैंपेनिंग के लिए, जनसभा के लिए yogi adityanath महाराष्ट्र गए, नागपुर के पास गए, और फिर नागपुर में नितिन गडकरी के घर में गणपति की पूजा अर्चना करते दिखे। गडकरी जी से बिल्कुल अंतरंग, जो कहते हैं एकदम जिसमें एक दूसरे के प्रति निकटता दिखे, ऐसी तस्वीरें सामने आई, मित्रतापूर्ण, सौहार्दपूर्ण, जो कि मोदी जी के साथ न गडकरी की नजर आती हैं, न मोदी जी के साथ अब योगी की नजर आती हैं, और योगी और गडकरी की साथ नजर आई थी।
तो योगी के पीछे संघ खड़ा है, इस बात के तार yogi adityanath से लेकर के संघ मुख्यालय नागपुर वाया गडकरी जोड़ा जाता है। अब ऐसे में जब तलवार म्यान में डालने के लिए न केशव मौर्य तैयार हैं और न ही दिल्ली वाली गुजरात लॉबी तैयार है, तो संघ की तरफ से आदेश होना 21 और 22 जुलाई, दो दिन, 21 तारीख और 22 तारीख, इसी 21 और 22 में केशव मौर्य का प्रयागराज का दौरा था, जिस दौरे को केशव मौर्य ने स्थगित कर दिया। brijeshpathak के सारे कार्यक्रम कैंसिल। yogi adityanath लखनऊ में होंगे, संगठन मंत्री धर्मपाल सिंह होंगे, bhupendrachaudhary जो लालायित है प्रदेश अध्यक्ष पद छोड़ करके पीडब्ल्यूडी संभालने के लिए, ये सब के सब होंगे और संघ की तरफ से अरुण कुमार की मौजूदगी होगी। उस मौजूदगी में जब एक साथ आमने सामने बैठेंगे, जिस तरह लखनऊ की बैठक में जो कार्य समिति की बैठक थी प्रदेश कार्यकारिणी, उस बैठक में yogi adityanath और केशव मौर्य एक दूसरे की मौजूदगी में जिस तरह yogi adityanath ने कहा फ्रंट फुट पर रहना है, बैक फुट पर जाने की जरूरत नहीं है, और केशव मौर्य ने कहा कार्यकर्ताओं का दर्द मेरा दर्द है, जो दर्द कार्यकर्ताओं का है वही दर्द मेरा है, यानी दोनों एक दूसरे के खिलाफ तलवार म्यान से निकाल कर खड़े नजर आए थे। क्या संघ की बैठक में भी वही होगा या संघ कोई फॉर्मूला लेकर आ रहा है? संघ केशव मौर्य के लिए क्या फॉर्मूला लेकर के आ रहा है? संघ योगी के लिए क्या फॉर्मूला लेकर के आ रहा है? संघ bhupendrachaudhary के लिए क्या फॉर्मूला लेकर के आ रहा है? और चर्चा जो है कि अमित शाह की इच्छा है कि दोनों डिप्टी सीएम पद खत्म हो जाएं, एक होम का डिपार्टमेंट yogi adityanath से अगर योगी नहीं छोड़ते हैं कुर्सी, जिद ही कर लेते हैं, बिल्कुल मतलब बगावत या आमने सामने के टकराव के लिए तैयार हो जाते हैं, तो उनको मुख्यमंत्री पद पर छोड़ करके होम अलग कर दिया जाए और होम में अपना आदमी बैठा दें, ताकि yogi adityanath सिर्फ कुर्सी और मुखौटे के साथ उत्तर प्रदेश में मौजूद रह जाएं। तो क्या ऐसा कोई फॉर्मूला अगर आता है तो brijeshpathak के लिए क्या फॉर्मूला लेकर के संघ आ रहा है? संगठन मंत्री बनाए जाने के बाद, धर्मपाल के संगठन मंत्री बनाए जाने के बाद उत्तर प्रदेश में संगठन जिस कदर चरमरा गया है, जिस कदर उत्तर प्रदेश के हर इलाके से विरोध की आवाज अपनी ही पार्टी के खिलाफ, अपनी ही सरकार के खिलाफ हर क्षेत्र से उठ रहे हैं, ऐसे में संगठन महामंत्री के लिए क्या फॉर्मूला संघ लेकर के आ रहा है? धर्मपाल के लिए फॉर्मूला क्या है, जिम्मेदारी क्या है? निगाह इस पर संघ की बैठक पर होगी, क्योंकि बीजेपी इस वक्त इस संकट को हल करना नहीं चाहती है। और बीजेपी का मतलब है मोदी और शाह।
और मोदी भी हटा दीजिए, बीजेपी का मतलब आज की तारीख में सिर्फ शाह है। मोदी भी अब सिर्फ मुखौटा मात्र रह गए हैं, जो शाह चाहते हैं वही मोदी करते हैं। अब पूरी भाजपा पर एक ही शख्स का होल्ड है, एक ही शख्स का कंट्रोल है। भले ही घमासान, भले ही अंतर्द्वंद, भले ही आपसी झगड़े वो शख्स न सुलझा पा रहा हो, भले ही उसके आदेशों की अवहेलना करके बागी तेवर अपनाते हुए भाजपा के कार्यकर्ता नजर आते हों, भाजपा के नेता नजर आते हों, लेकिन भाजपा में अगर ऑफिशियली अब पत्ता भी हिलता है तो वो अमित शाह के आदेश पर हिलता है। तो ऐसे में संघ का डायरेक्ट इस तरीके से एंटर करना, एंट्री मारना अमित शाह के लिए कितना मतलब ये हजम होने वाली बात है। नड्डा के जरिए, जिस नड्डा के जरिए संदेश दिया गया था कि अब संघ की भूमिका भाजपा में खत्म हो चुकी है, बेबसी के साथ क्या नड्डा देखेंगे या शाह नड्डा के जरिए ही फिर कुछ इस मीटिंग के पहले संदेश भिजवाएंगे? और ये संघ की एंट्री शाह की सहमति से होने वाली कोई एक नई चाल है या शाह को साइडलाइन करके उत्तर प्रदेश के इस झगड़े के बाद सीधे सीधे संघ ने अपने हाथ में कमान लेने की ठान ली। दो दिन, 21 तारीख और 22 तारीख, ये दोनों दिन बहुत महत्वपूर्ण है। और ऐसे में महत्वपूर्ण है जब हर दिन उत्तर प्रदेश में विवाद गहराता जा रहा है। हरदोई के गोपामऊ से विधायक हैं श्याम प्रकाश। श्याम प्रकाश ने एक साथ मोदी से ले, लेकर के योगी तक सबको लपेट दिया, सबको, किसी को नहीं छोड़ा। लिख दिया कि मोदी ईमानदार हैं लेकिन अंबानी और अडानी लूट रहे हैं, योगी ईमानदार हैं लेकिन अफसर लूट रहे हैं। तो ऐसी ईमानदारी किस काम की? बाकायदे पोस्ट लिख दिया। वो मिर्जापुर, जहां मां विंध्यवासिनी का धाम है, मिर्जापुर के विधायक हैं रत्नाकर मिश्रा, उन्होंने कहा 200 मीटर दूर के कार्यक्रम में विधायकों अफसरों ने हमें नहीं बताया, अफसर मनमाने हो चुके हैं और ये बात अब विधानसभा में सदन में उठाऊंगा। जिसकी सरकार है, विपक्ष के लोगों को आपने सदन में उठाने की बात करते सुना होगा, जिसकी सरकार है वो पहले अपने मुख्यमंत्री से, अपने सरकार के मुखिया से, अपने संगठन से बात करेगा या वो विधानसभा में बात करेगा उठाने के लिए, अफसरों की मनमानी के खिलाफ आवाज उठाएंगे सदन में। तो ये लंबी फहरिस्त हो चु-, हो, होती जा रही है, जो नंद किशोर गुर्जर से लेकर के फिर बाबूलाल तिवारी, फिर अभिजीत सांगा, फिर देवेंद्र प्रताप सिंह, मोती सिंह, श्याम प्रकाश, रत्नाकर मिश्रा, ये फहरिस्त एक मतलब बढ़ती चली जा रही है, लंबी होती चली जा रही है। अब इसमें फाइनली yogi adityanath के लिए ये फौरी राहत है जो राजभवन जा करके अमित शाह को चिढ़ा करके भी वो कुर्सी पर विराजमान है, या फिर अमित शाह ने ही संघ के सामने सरेंडर करके अब संघ को आगे लगा दिया है कि अमित शाह का बचा हुआ मिशन संघ पूरा करे। क्योंकि वक्त पर जब जरूरत होती है तो ये अब तक कई बार देखा गया है, ये जो जोड़ी है, ये गुजरात लॉबी, ये कहां पर झुकना है और कहां पर अकड़ना है, इसका भी बखूबी सियासत में इस्तेमाल करते आए हैं। अब देखना होगा संघ क्या तय करता है Yogi के लिए, संघ क्या तय करता है Keshav के लिए, ब्रजेश के लिए, भूपेंद्र चौधरी के लिए, धर्मपाल सिंह के लिए। 21 और 22 तारीख पांचों नेता लखनऊ में और संघ के प्रतिनिधि अरुण कुमार लखनऊ में। निगाह रखिए, हमारी भी निगाह रहेगी। न्यूज़ लॉन्चर आप देखते रहिए, मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।